हेलो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं class nine summer vacation time table. तो summer vacation आने ही वाले हैं या फिर आ चुके हैं, तो आपको कैसे अपना summer vacation को अच्छे से यूज़ करना है और आपको क्या चीज़ें करनी चाहिए अपने summer vacation में, ताकि आप summer vacation के बाद कुछ सीख पाएँ और साथ में मज़े भी कर सकें और आपका जितना भी होमवर्क है उसको कंप्लीट करने, करने के साथ साथ आप कुछ नया सीख भी सकें। तो पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए कि, अ, summer vacation है तो आपकी नींद कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, आपको स्लीप अच्छे से लेनी है, आपको टोटल एट आवर्स की स्लीप लेनी है, ना कम ना ज़्यादा, और जल्दी सोने की कोशिश करनी है। और आप चाहें तो लेट उठ सकते हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली हम टाइम लेके चलेंगे कि seven to eight, seven to eight के बीच में आपको उठ जाना है। और उठने के बाद आपको जो आपके एसेंशियल वर्क्स होते हैं, फ्रेश होना होता है, बाथ लेना होता है, ब्रेकफास्ट करना होता है, ये सब आप करेंगे, ठीक है, ये सब आप करेंगे। ये टोटल टाइम आपका होगा एट टू टेन का। इस टाइम पे आप, आप अपना सारे वर्क कंप्लीट करेंगे जो भी आप कर सकते हैं। थोड़ा बहुत आप फिजिकल एक्टिविटी भी कर सकते हैं। देन टेन टू इलेवन ये आपका हाउस होल्ड कोरस के लिए है, मतलब घर में सुबह सुबह काफ़ी सारे काम होते हैं तो उसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे आप। इससे क्या होगा कि आप थोड़े बहुत बिजी रहेंगे और आप कुछ नया सीखेंगे भी और साथ में आपके घर के वर्क्स भी हो जाएंगे। तो एक घंटा आप देंगे अपने घर के जो एसेंशियल वर्क्स होते हैं उनको कंप्लीट करने में। काफ़ी सारे वर्क्स होते हैं, क्लीनिंग हो सकता है, मम्मी की हेल्प करना हो सकता है, या फिर मम्मी से कोई भी वर्क पूछ लो कि क्या करना है और उनको उनकी हेल्प करो, जिससे आपकी फैमिली भी खुश हो जाएगी और आप कुछ नया सीखेंगे और कुछ आप वर्क भी कर लेंगे। उसके बाद इलेवन टू ट्वेल्व, अब ये आपका टाइम है हॉलीडे होमवर्क टाइम। आपको जो भी हॉलीडे होमवर्क मिला है वेकेशंस का, आपको उसको कंप्लीट करना है। अब आपको कोशिश करना है कि आप वेकेशंस के टेन डेज़ के अंदर ही अपना होमवर्क कंप्लीट कर लें और उसके बाद जो अदर डेज़ बचेंगे उसमें होमवर्क नहीं आपका ख़त्म हो चुका होगा, तो आप मज़े कर सकते हैं। तो इसमें आपको क्या, क्या करना है, आपको होमवर्क कंप्लीट करना है। और जब होमवर्क, होमवर्क कंप्लीट कर लो आफ्टर सम डेज, तो आपको इस टाइम पर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आपको राइटिंग इंप्रूव करनी है और summer vacation से अच्छा टाइम कोई नहीं है राइटिंग इंप्रूव करने के लिए। तो रोज़ लिखो, एक पेज डेली लिखो, अच्छे से लिखो, कर्सिव राइटिंग करो या नॉर्मल राइटिंग करो, बट राइटिंग इंप्रूव करो। काफ़ी सारी टिप्स और टेक्निक्स आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी, सर्च करो, सीखो और राइटिंग इंप्रूव करो। एक घंटे का टाइम है इलेवन टू ट्वेल्व, आपको अपने इस टाइम पे होमवर्क करना है और साथ में राइटिंग प्रैक्टिस भी कर सकते हो। उसके बाद हम आते हैं ट्वेल्व टू वन। इस टाइम पे आपको क्या करना है, आपको ऐसा वर्क कंप्लीट करना है जो आपको इंटरेस्टिंग लगता है। अब वो कुछ भी हो सकता है कि आपका कोई सब्जेक्ट हो सकता है या फिर आपका कोई प्रोजेक्ट हो सकता है जो स्कूल में आपको दिया गया है। कुछ भी ऐसा होमवर्क जो आपको लगता है कि ये इसमें, इसमें करने में मज़ा आएगा, इस टाइम पे वो कंप्लीट करो। और अगर ऐसा कोई होमवर्क नहीं है तो जो ऐसा होमवर्क जो काफ़ी ज़्यादा होमवर्क है उसको करने की कोशिश करो इस टाइम में। तो एक घंटे का टाइम ये हो जाएगा। उसके बाद वन टू फोर इस टाइम पे काफ़ी लंबा टाइम आपको क्या करना है, इस टाइम पे आपको लंच भी करना है, रिलैक्स भी करना है, क्योंकि आफ्टरनून का टाइम है, काफ़ी गर्मी होती है बाहर, लेजीनेस भी आती है, तो सो भी सकते हो या फिर आप कोई मूवी देख सकते हो, वीडियो गेम्स खेल सकते हो, फ़ोन यूज़ कर सकते हो। और आपको जैसे बताया मैंने कि आप चाहो तो इन तीन घंटों के टाइम में सो भी सकते हो, क्योंकि आफ्टरनून का टाइम है, काफ़ी लोगों को नींद आती है, काफ़ी लोग सोते भी हैं, तो अगर आप चाहो तो सो भी सकते हो। बाकी आपका ये टाइम है, आपका फ्री टाइम है, जो चाहे कर सकते हैं। उसके बाद फोर टू सिक्स ये आपका एक्टिव टाइम है, मतलब आपको एक्टिव रहना है। आप चाहो तो बाहर खेलने जा सकते हो, क्योंकि इवनिंग का टाइम होगा तो आपको खेलना भी चाहिए, कुछ आपको नया सीखना चाहिए। साथ में आपको या फिर आप फ्रेश एयर के लिए बाहर वॉक पे जा सकते हैं, ताकि आप नए लोगों से मिलें, अपने फ्रेंड्स से मिल सकते हैं। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ये फोर टू सिक्स का टाइम जो है अपना ट्यूशन टाइम रखें। आप Class 9 में आ चुके हो, अब आपके ऊपर थोड़ा स्टडी आपकी हार्ड होने वाली है, तो आपको चाहिए कि आप अभी से ही कुछ पढ़ना स्टार्ट करें। तो अगर आपका ट्यूशन है तो इस टाइम पे आप ट्यूशन जाएँ, और अगर नहीं है तो इस टाइम पे आपको जो बताया मैंने कि आप एक्टिव डे इसको बना सकते हैं, एक्टिव टाइम इसको बना सकते हैं, वो करेंगे। लेकिन बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको ट्यूशन ज्वाइन करनी चाहिए, आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और summer vacation का टाइम है तो उसको थोड़ा यूज़ करो, आपके ट्यूशन टीचर भी फ्री होंगे तो वो आपको अच्छे से पढ़ा भी देंगे। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा बच्चे पहुंच जाते हैं ट्यूशन क्लासेस में, तो इतने अच्छे से पढ़ाई नहीं भी हो पाती है, तो इसलिए इस टाइम पे जाओ और अपने डाउट्स क्लियर करो उनसे, ताकि आप कम लोगों में अपने डाउट, अपने डाउट क्लियर कर पाओ। उसके बाद सिक्स टू सिक्स थर्टी इस टाइम पे आप घर आओगे बाहर से या फिर कोचिंग से, तो आपको इस टाइम पे क्या करना है, आपको स्नैक्स लेने हैं, कॉफ़ी, कॉफ़ी या फिर चाय पी लेनी है, जूस वगैरह ले लेना है, ताकि आप रिफ्रेश हो जाओ और आपके अंदर थोड़ी एनर्जी आ जाए। Six thirty to eight P M अगर आप खेल कर आए हो तो आपको क्या करना है, आपको अपनी कोई भी फेवरेट टेक्स्ट बुक पढ़नी है, कुछ भी हो सकता है, भले ही वो कोई नॉवल हो सकती है, भले ही आपकी वो स्कूल की टेक्स्ट बुक हो सकती है, आपको उसको पढ़ना है, आपको उसको पढ़ना है। अब उसको पढ़ने से क्या होगा कि आपकी रीडिंग स्किल्स अच्छी हो जाएगी और साथ में आप वो जो आपको चैप्टर्स हैं, भले साइंस का है, हिंदी का है, इंग्लिश का है, वो आपको समझ में आएगा। और जब एग्ज़ाम, जब स्कूल में वो पढ़ाया जाएगा तो आपको कुछ ना कुछ तो याद होगा और आप उस चैप्टर से रिलेट कर पाओगे, ठीक है। तो आप कुछ भी पढ़ सकते हो, ज़रूरी नहीं कि आप टेक्स्ट बुक पढ़ो। मैं आपको कहूँगा कि आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो या फिर आप कोई नई लैंग्वेज पढ़ सकते हो या फिर कुछ भी आप जो आपको अच्छा लगता है, आर्टिकल्स पढ़ना, ब्लॉग पढ़ना, कुछ भी आप पढ़ सकते हो आप इस टाइम पे। मतलब, मतलब आपको रीडिंग करनी है ताकि आपकी रीडिंग स्किल्स अच्छी रहे और वोकैबुलरी भी आपकी अच्छी हो जाए। आप चाहो तो एक पेज पे डिफ़िकल्ट वर्ड विथ मीनिंग भी लिख सकते हो। उसके बाद है एट टू नाइन, ये आपका डिनर टाइम है। डिनर करेंगे इस टाइम पे, अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करेंगे, बेसिक नॉर्मल टाइम है, इस टाइम पे ज़्यादातर लोग यही करते हैं। हो सकता है आपका डिनर लेट हो, बट एक पर्टिकुलर हम टाइम ये ये लेके चलेंगे कि एट टू नाइन आपका डिनर टाइम होगा। इस एक घंटे के अंदर डिनर करना है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है और अगर लेजीनेस होती है तो थोड़ा बहुत रेस्ट भी कर लेना है। देन नाइन टू टेन ये आपका जो टाइम होगा, ये आपका जो टाइम होगा, इस टाइम पे आपको कुछ ना कुछ नया सीखना है। सीखने से मेरा मतलब क्या है कि आप कुछ ना कुछ वीडियोस देख सकते हो जो आपको कुछ सिखाएं, या फिर आप कोई भी मूवी वगैरह देख सकते हो, ऐसी मूवी जिसमें आपको कुछ सीखने को मिलता हो, या फिर आप राइटिंग कर सकते हो, कोई डायरी लिख सकते हो, कुछ भी ऐसा कुछ करो जो आपको सीखने को मिले। देन उसके बाद आपका फ्री टाइम है eleven to ten to twelve, ये आपका फ्री टाइम है। इस टाइम पे आप जो चाहो कर सकते हो। अगर आपको नींद आती है तो सो जाइए, और अगर नींद नहीं आती है तो आप इस टाइम पे जो भी आपको करना अच्छा लगता है, क्योंकि वेकेशंस हैं तो आप इस टाइम पे कर सकते हो। आपको गेम खेलना है गेम खेल सकते हो, बाकी आपको अगर पढ़ना है तो पढ़ भी सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट ये था एक summer vacation perfect time table जिसमें आप अच्छे से इंजॉय भी कर सकते हो, अपना होमवर्क कंप्लीट भी कर सकते हो और साथ में अपनी स्टडी को आगे कंटिन्यू भी कर सकते हो। तो ये था आज का टाइम टेबल। होप आपको समझ में आया होगा, होप आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो ताकि मैं उस पर वीडियो बना पाऊँ। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.